Welcome to class oxide current affair. Daily current affair के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 12 August 2023 current affair in Hindi. कोई डाउट क्वारी हो तो यहाँ मुझसे जुड़ सकते हो, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। पहली current affairs है ministry of electronics and information technology, short में इसको एम ई I T Y लिखते हैं, ठीक है। तो इन ये जो आ, हमारी जो मंत्रालय जो है इन्होंने लॉन्च किया है एक चैलेंज। क्या चैलेंज है? Indian web browser development challenge. देखो आपको जब इंटरनेट यूज करना होता है तो आप क्या करते हो, आप बेसिकली गूगल क्रोम खोलते हो, है ना, या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर खोलते हो, मोजिला फायरफॉक्स खोलते हो। तो ये सब क्या है, इन सब के मदद से आप इंटरनेट सर्फिंग करते हो ना, इंटरनेट चलाते हो। तो ये सबको बोलते हैं क्या, आपको ये सबको बोलते हैं वेब ब्राउजर। तो वैसा ही इंडिया भारत चाहता है कि हमारा खुद का वेब ब्राउजर बने, तो इसी के लिए एक चैलेंज जो है याद रखो किसने लॉन्च किया है, the ministry of electronics and information technology ने। अगली current affairs है सेंट्रल रेलवे। आपको पता होगा कि हमारे कंट्री में जो भी रेलवे जो है उस रेलवे को अलग-अलग जोन में बांटा गया है। तो इसमें से जो सेंट्रल रेलवे जो है उनके अंदर एक स्टेशन आता है, कौन सा स्टेशन? अमरावती स्टेशन। तो ये तीसरा ऐसा स्टेशन बन गया है जिसे जो है कहा जा रहा है क्या, पिंक स्टेशन। क्यों ऐसा? क्योंकि यहाँ पे ये पूरा का पूरा स्टेशन जो है इसको जो है वुमेन्स, जो महिलाएं जो है वही ऑर्गेनाइज करेगी। तो पूरा पूरी तरीके से महिलाओं द्वारा संचालित होगा ये रेलवे स्टेशन। कौन सा रेलवे स्टेशन, नाम याद रखो, अमरावती रेलवे स्टेशन है, न्यू अमरावती स्टेशन। ओके, अगली current affairs देख लो। एक बैंक है, छोटी सी बैंक है, A U small finance bank, A U small finance bank. तो इन्होंने एक फीचर अपना लॉन्च किया है कि ये लोग अपने कस्टमर को चौबीसों घंटे 24 इंटू सेवन जो है वो अपना फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे, वीडियो बैंकिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे। तो ये बड़ा यूनिक सा, ये नया सा एक सर्विस है, तो आपको याद रखना है A U small finance bank ने ये लॉन्च किया है। अगली current affairs देख लेते हैं। अगली current affairs है, एक ड्रोन बनाने वाली कंपनी है, एक ड्रोन बनाने वाली कंपनी है, क्या ना, उसका नाम क्या है, तो Daksha. Okay, so Daksha unmanned system, ये जो कंपनी है ये एक्चुअली में ये एक दूसरी कंपनी है कोरोमंडल इंटरनेशनल, उसके अंडर आता है। तो नाम याद रखो दक्षा अनमेंड सिस्टम। तो इन्होंने इनको ऑर्डर मिल गया है कितना, तो 200 मीडियम अल्टीट्यूड लॉजिस्टिक ड्रोन्स के लिए, याद रखना है। तो दक्षा अनमेंड सिस्टम को मिला है 200 ड्रोन्स बनाने के लिए, और ये ड्रोन ये किनको सप्लाई करेंगे, तो इंडियन आर्मी को। अगली current affairs देख लेते हैं। Reserve bank of India RBI ने प्रपोज किया है कि जो यूपीआई लाइट है, देखो आपको अगर मान लो पेमेंट करना होता है आज के डेट में, तो आप क्या करते हो, आप यूपीआई सिस्टम का यूज कर करके आप बेसिकली क्यूआर कोड को स्कैन करते हो, है ना, स्कैन करते हो, आप कितना भी रुपीस पे करते हो। लेकिन अगर मान लो ऐसा मोबाइल जिसमें इंटरनेट नहीं है, क्या उसके थ्रू ये पेमेंट वगैरह हो सकता है? तो बिल्कुल हो सकता है, उसके लिए एक अलग सिस्टम लाया गया है। तो ये ऑफलाइन मोड में है ना, जब इंटरनेट ना हो, ऑफलाइन मोड में यूपीआई लाइट का इस्तेमाल करके अब तक मैक्सिमम एक बार में दो सौ रुपया ट्रांसफर किया जा सकता था, लेकिन अब उस लिमिट को बढ़ा करके पांच सौ कर दिया गया है, ऐसा आरबीआई ने प्रपोज किया है।
अगली Current Affairs देख लेते हैं। अगली Current Affairs है, इस Current Affairs में ना आपको जो याद रखना है वो ये याद रखना है कि United Nation Food and Agriculture Organisation, short में एफएओ लिखते हैं, ठीक है। तो इन्होंने इनके द्वारा जो है राइस प्राइस इंडेक्स जारी किया गया। तो आपको ये फोकस करना है, ये नंबर 2.8 ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आप बस इतना ही याद रखो कि राइस प्राइस इंडेक्स है ना, चावल के जो मूल्य का सूचकांक जो है ये किन्होंने जारी किया है, तो एफएओ, यूनाइटेड नेशन का फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। अगली Current Affairs है एक फेस्टिवल, इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल 2023, तो ये कहां हो रहा है, तो याद रखना है ये हो रहा है बेंगलुरु में। तो याद रखना है इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल 2023 ये कहां हो रहा है, तो बेंगलुरु में। और इसका थीम क्या है, तो इसका थीम है innovation at the bottom of the pyramid. हमारे समाज में जो भी एकदम निचले स्तर पे जो लोग हैं, जो बहुत ही गरीब है, जिनको सबसे ज्यादा सहायता की जरूरत है, तो खास करके हमारा जो इनोवेशन होना चाहिए, जो नए नए आविष्कार वगैरह होने चाहिए, उन लोगों को ध्यान में रखते हुए होना चाहिए, ताकि उनका जो है उनको हम लोग समाज में ऊपर लेके आ सके। तो थीम याद रखो innovation at the bottom of the pyramid. अगली Current Affairs देख लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक पोर्टल लॉन्च किया है। पोर्टल का नाम क्या है, बेसिकली वेबसाइट है, नाम क्या है इसका, सुस्वागतम। सुस्वागतम। तो होता क्या है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर आपको जाना है किसी कारण से, आप अगर मान लो विजिट कर रहे हो, आप विजिटर हो सुप्रीम कोर्ट में, तो आपको जो है काफी सारे प्रोसेस से गुजरना होता है। इस प्रोसेस को आसान बनाने के लिए ये पोर्टल लॉन्च किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, सुस्वागतम। अगली Current Affairs देख लेते हैं। हमारे जो union health and family welfare minister है, कौन है, तो मनसुख मंडाविया। तो इन्होंने बताया है कि साल 2027 तक, साल 2027 तक हमारे भारत से जो है जो फाइलेरियासिस जो बीमारी जो है, ठीक है, लिम्फेटिक फाइलेरियासिस बीमारी जो है, इसको पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाएगा। तो बीमारी का नाम याद रखो और याद रखना है 2027 जो है डेडलाइन रखा है, लिमिट रखा है। अगली Current Affairs देख लेते हैं। तो अगली Current Affairs है तो पेप्सिको इंडिया, पेप्सिको इंडिया जो है इन्होंने टाई अप किया है किनके साथ, तो सोशल लैब के साथ, तो सोशल लैब के साथ में और इनके साथ में मिलकर के ये प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम जो है ये बनाएंगे। तो आपको बस याद रखना है किनके साथ टाई अप किया है, सोशल लैब के साथ। नेक्स्ट daily current affairs देख लेते हैं। इसरो और नीति आयोग, तो इन्होंने मिलकर के, अच्छा इसरो का फुल फॉर्म क्या है पता है तो बताओ कमेंट करके। तो इसरो और नीति आयोग इन्होंने मिलकर के लॉन्च किया है नेशनल स्पेस डिस्कवरी चैलेंज 2023। ये जो डिस्कवरी चैलेंज जो है ये स्कूल के बच्चों के लिए है, सभी स्कूल के बच्चों के लिए है। तो नाम याद रखो नेशनल स्पेस डिस्कवरी चैलेंज 2023 जो है ये जारी किया है, ये लॉन्च किया है इसरो और नीति आयोग इन्होंने मिलकर के। अगली Current Affairs देख लेते हैं। आपको पता होगा कि हाल ही में अफ्रीका की एक कंट्री है नाइजर, तो वहां के मिलिट्री ने वहां के सरकार को हटा दिया और वहां पे कू कर दिया, हिंदी में बोलते हैं तख्ता पलट कर दिया।
अब क्या हुआ है कि वहाँ पे एक ग्रुप है, वहाँ पे कुछ कंट्रीज़ का ग्रुप है, उसको क्या बोलता है, economic community of western African state. तो इन्होंने नाइजर को यह कहा है कि आपने जो ये करा है ना, नाइजर की मिलिट्री को ये कहा है कि आपने जो करा है ना ये गलत है, है ना, आप जल्द, आप दोबारा से आप जो गवर्नमेंट जिनको आपने हटाया है उनको दोबारा से वापस पे लाओ, नहीं तो आपके ऊपर जो है वो अटैक होगा, मिलिट्री एक्शन होगा। तो इसीलिए ये नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो नाम याद रखो, economic community of western African states. और ये जो कम्युनिटी है ना, ये जो ग्रुप है, इसको अमेरिका और फ्रांस दोनों सपोर्ट कर रहे हैं। याद रखना, अमेरिका और फ्रांस दोनों सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसलिए ये नाम थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, इकोवास। तो याद रखना इकोवास क्या है, तो एक, एक ग्रुप है, एक अफ्रीका में कुछ कंट्रीज का ग्रुप है। ओके, अगली Current Affairs देख लेते हैं। जल जीवन सुरक्षा 2023, इसकी रैंकिंग जारी हुई है और इनके रैंकिंग में जो सबसे पहले स्थान पे आया है वो है श्रीनगर। तो याद रखना है श्रीनगर जल जीवन सर्वेक्षण 2023 में पहले स्थान पे आया है। अगली Current Affairs देख लेते हैं। नागालैंड का पहला Nagaland traditional food laboratory, Nagaland का पहला Naga traditional traditional food laboratory ये इनॉग्रेट किया जाएगा इसी महीने में। कहां ये होगा, तो नागालैंड का जो कोहिमा डिस्ट्रिक्ट है, नागालैंड में जो कोहिमा डिस्ट्रिक्ट है वहां एक कॉलेज है, कॉलेज का नाम क्या है, जम्फू क्रिश्चियन कॉलेज। तो यहां ये स्टार्ट किया जाएगा, तो याद रखना है आपको। अगली Current Affairs देख लेते हैं। एक बहुत ही आ, फेमस जो है एक फिजिक्स फिजिसिस्ट रहे हैं, भौतिक भौतिक विज्ञानी रहे हैं, साइंटिस्ट बड़े बहुत इंपॉर्टेंट थे। नाम उनका क्या, तो नाम उनका विकास सिन्हा, विकास सिन्हा। तो ये इवन पहले Saha institute of atomic physics and energy cyclotron centre, इसके जो है ये डायरेक्टर भी रह चुके हैं, मतलब इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट थे। इनका निधन हो गया, इनका निधन हो गया। तो आपको नाम याद रखना है कि विकास साहा के बारे में पूछा जा सकता है कि बताओ ये कौन से क्षेत्र से संबंध रखते थे, तो ये एक साइंटिस्ट थे। ओके, तो हमारा ये daily current affairs का वीडियो यहाँ एंड होता है। आप जरूर मुझे कमेंट करके बताओ कि हमारा ये daily current affair video in Hindi आपको कैसा लगा। कोई डाउट क्वारी हो तो मुझसे आप जुड़ के बात कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले, प्लीज सब्सक्राइब। Thank you.